नमस्कार सत्तिंदी.com में आपका स्वागत है एक नजर अब तक की सुर्ख्यों पर बारत में एक दिन में 66,732 नए मामले सामने आये हैं और 816 लोगों की मौत हुई है जिसके साथ ही देश में कुल संक्रमितों का आकड़ा है 71,20,000 के पार हो गया है और मिर्थकों की संख्या 1,9,000 से ज़्याद हो चुकी है फिलहल एक्टिम मामले 8,61,000 के पार है भारत में एक दिन में 9,94,000 से अधिक सेंपल्स की टेस्टिंग की गई है जिसके साथ ही देश में कुल टेस्टिंग का आकड़ा 8,78,000 के पार हो गया है केंद्रे स्वास्यमंत्री डॉक्टर हर्शवर्दन ने कहा कि बहुप्रतिक्षित फैलूदा पेपर इस्ट्रिप टेस्ट अगले कुछ हफ्तों में आने की संभावना है इस टेस्ट में जेने एडिटिंग तकनीक का उपयोग किया गया है जिसकी मदद से 30 मिनट से भी कम समय में वायरस का पता लग जाता है ये नई दिल्ली इस्थित CSIR-IGIB द्वारा विक्सित किया गया है महराष्ट में एक दिन में 10,792 नए करोना संक्रमन के मामले दर्ज के गए हैं जिससे राज में संक्रमितों की कुल संख्या 15,28,000 के पार हो गई है और मृत्कों की संख्या 40,349 हो चुकी है फिलालाभी तक 12,66,000 से देक लोग ठीक हो चुके हैं राजी का रिकवरी रेट 82,86 फीसदी है तो मृत्ति उदर 2,64 फीसदी आंद्रपदेश में एक दिन में 5,210 नए मामले सामने आये हैं जिससे राज में कुल संक्रमितों की संख्या 75,000 के पार हो गई है और मृत्कों की संख्या 6,214 हो चुकी है फिलालेक्टि मामले 46,000 से दिखाया तमिलाडू में एक दिन में पांच हजार से अधिक करोना संक्रमण के मामले दर्ज के गए हैं और 65 लोगों की मौत हुई है जिसके साथ ही राज्यमे कुल संक्रमे तो कांक्रा 6,56,000 के पार हो गया है और मिर्थकों की संक्यार 10,222 हो चुकी है फिलहलक्टे मामले 44,000 के पार ह करनाटक में एक दिन में 9,523 नए करोना संक्रमण के मामले दर्ज के गए हैं और 75 लोगों की मौत हुई है जिसके साथ ही राज्यमे कुल संक्रमे तो कांक्रा 7,000,000 के पार हो गया है और मिर्थकों की संक्या 9,966 हो चुकी है फिलहलक्टे मामले 1,20,000 से जादे है दिल्ली म एक दिन में 2780 नए करोना संक्रमण के मामले दर्ज हुए हैं और 29 लोगों की मौत हुई है इसके साथ ही दिल्ली में कुल संक्रमे तो कांक्रा 3,9,000 के पार हो गया है और मिर्थकों की संक्या 5,779 हो चुकी है फिलहलक्टे मामले 21,701 हो चुके हैं दिल्ली में 31 अक्टूब उत्रपदेश में पिछले एक दिन में 3,348 नए करोना संक्रमण के मामले दर्ज हुए हैं और 41 लोगों की मौत भी हुई है इसके साथ ही राजमे कुल संक्रमे तो किसंख्या 4,36,000 के पार हो गई है और मिर्थकों किसंख्या 6,394 हो चुकी है फिलहलक्टे मामले 40,000 से दुनिया में करोना संक्रमे तो का आक्रा 3,74,000,000 के पार हो गया है और मिर्थकों किसंख्या 10,75,000 के पार हो गई है वहें वल्लोमेटर्स वेबसाइट के मुताबिक दुनिया में अब तक 2,83,000,000 लोग ठीक भी हो चुके हैं जौन्स आपकेंस उनिवर्सेटी के अनुसार अमेरिका में संक्रमे तो की संख्या 77,62,000 के पार हो गई है और मिर्थकों की संख्या 2,14,000 से जादे हो चुकी है इसके लाब अब ब्राजील में भी कुल संक्रमे तो का आक्रा 50,94,000 के पार हो गया है और मिर्थकों की संख्य एक लाग पचास हजार के पार है अमेर्की राश्पती डॉनाल्ड ट्रम्प ने कहा है कि वो अब करोना वाइरस से इम्यून हो चुके हैं और चुनावी कैम्पेन के लिए तयार हो चुके हैं एक टीवी इंटर्वी में ट्रम्प ने कहा कि अब आपके पास ऐसा राश्पती है जो इम्यून है जिसको विरोधियों की तरह बेस्मेंट में नहीं शिपना होगा अब तक की खबर में इतना ही बागी खबरों के लिए बने रहे हैं सत्थिंदी.com के साथ